जय हिंद, मैं हूं राहुल और आप देख रहे हैं Mission Competition. देखिए आज का जो वीडियो है काफ़ी जो है इन्फॉर्मेटिव वीडियो रहेगा, क्योंकि बहुत से बच्चों के रेगुलरली ये कमेंट्स आ रहे थे कि सर एक वीडियो छोटा सा बना दीजिए, इसमें सारी जानकारी हो कि centre पे कब जाना है, क्या-क्या लेके जाना है, है ना, और कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स लगेंगे, इन सब के ऊपर एक वाइटल इन्फॉर्मेटिव वीडियो बना दीजिए। तो ये मुझे करना भी था और काफ़ी कमेंट्स भी मुझे पर्सनली आ रहे थे। तो अगर हम इसके बारे में अगर आपसे बात करें, देखिए सबसे पहले तो आप as you all know that कि 8 तारीख को हमारा Exam है और 8 तारीख को ये Exam है। उम्मीद करता हूँ आप सबने एडमिट कार्ड अपना download कर लिया होगा। और बाय the way देखिए कल रात में हमारा सीडीपीओ का भी एडमिट कार्ड अपलोड कर दिया है bpsc. तो जिनका भी सीडीपीओ का भी Exam है जो सम्मिलित होने वाले 15 मई को, उनको पहले से एडवांस में बेस्ट ऑफ लक। अब आते हैं इस मुद्दे के ऊपर कि क्या-क्या लेके जाना है। सबसे पहले ऑब्वियस बात है, ये जानिए कि आप लोगों ने जो फॉर्म भरा है, जो भी फॉर्म फिल करा है, उसमें जो आपने फ़ोटो जो लगाया है, जो भी फ़ोटो लगाया हुआ है, तो अगर आपके पास, चूँकि अभी देखिए 3 दिन 2 दिन का समय रह गया है, ठीक है, अभी 1-2 दिन अभी वाइटल पूरा भरपूर समय, इसलिए वीडियो मैं आपके लिए लेके आ रहा हूँ कि अगर किसी के पास वो फ़ोटो नहीं है, सेम फ़ोटो जो एडमिट कार्ड में है वो फ़ोटो मान लो आपके पास नहीं है, ख़त्म हो गया है, उसको जाके कैसे भी करके उस टाइप का फ़ोटो बनवा लीजिए। अगर वो फ़ोटो आपके पास नहीं है तो रीसेंट जो फ़ोटो आपकी होनी चाहिए, रीसेंट होनी चाहिए, तो रीसेंट फ़ोटो आप ज़रूर से ज़रूर ही आप बनवा लीजिए या अपने पास रखिएगा। पहला बात, centre पे आप अपने साथ 2 रीसेंट पासपोर्ट साइज फ़ोटो या सिमिलर जो एडमिट कार्ड में जो आपने दिया हुआ है, जो अपलोड किया हुआ है एडमिट कार्ड में जो आपका फ़ोटो है, वही फ़ोटो उसमें होना चाहिए। आपको 2 फ़ोटो अपने साथ लेके जाना है। ऐसे देखिए फ़ोटो मांगता नहीं है, लेकिन आप देखेंगे अभी bpsc का जो जितना भी एडमिट कार्ड आ रहा है उसके साथ एक नोटिस में नीचे एक लाइन लिखा रहता है कि वैसे उम्मीदवार जिनका फ़ोटो ब्लर है, सिग्नेचर ब्लर है, उनसे वहाँ पे जो है centre पे फ़ोटो वगैरह मांगा जा सकता है, सामने साइन करवाया जा सकता है। तो खैर साइन का उतना इशू नहीं है, वो तो आप वैसे भी करोगे तभी आपका अटेंडेंस बनेगा, लेकिन हाँ फ़ोटो अगर आपका ब्लर रहेगा तो आपसे मांग सकता है। एक सेकंड सिनारियो ये भी बनता है जो सुना गया हुआ है कि बहुत से ऐसे centre थोड़ी बदमाश।
तो गाइस ध्यान दीजिए, यह रहा मेरा Unacademy का प्रोफाइल, आप जाके मुझे फॉलो कर सकते हैं Unacademy के ऊपर। आपको देखिए अगर subscription लेना हो तो आप RKG10 ये Refral Code लगाइएगा और आप मुझे हर रोज दोपहर में 2 बजे यहाँ पे आके फॉलो कर सकते हैं और Live classes free of cost में ज्वाइन कर सकते हैं मेरे साथ Unacademy App के ऊपर। सो गाइस बेहतरीन मौका लेकर आ रहा है Unacademy आपके लिए। जो भी 66वीं मेंस जिन्होंने परीक्षा दे दी है और जो इंटरव्यू के लिए सेलेक्टेड हुए हैं उनके लिए बेहतरीन अपॉर्चुनिटी है। फ्री ऑफ कॉस्ट में वो यहाँ पे मॉक इंटरव्यू में सम्मिलित हो सकते हैं। लोकेशन होगा दिल्ली और पटना। यहाँ पे 10 मई से ये मॉक इंटरव्यू स्टार्ट हो चुका है। Bihar एसआई कांस्टेबल में जो भी बच्चे जो इसमें सम्मिलित होना चाहते हैं, फ्री टेस्ट यहाँ पे Unacademy उनसे कंडक्ट करवा रही है। 1 मई से स्टार्ट हो चुका है। ऐप download कीजिए और फटाफट से इसमें लग जाइए। ध्यान दीजिएगा RKG10 ये Refral Code आपको यूज करना होगा अगर आप subscription कोड अगर लेना चाहें, subscription लेना चाहें। And most important, Vijay BPSC foundation कोर्स यहाँ पे Unacademy लेके आ रहा है, चार मई से स्टार्ट हो चुका है। ध्यान दीजिएगा, ये प्रीलिम्स और मेंस दोनों के लिए ही होगा। अपकमिंग अड़सठवीं के लिए प्रीलिम्स मेंस दोनों के लिए होगा। BPSC अचीवर्स फाउंडेशन बैच यहाँ पे स्टार्ट किया जा रहा है चार मई से, यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, और ये प्रीलिम्स और मेंस दोनों ही यहाँ पे रहेगा। तो दोनों ही फाउंडेशन बैचेस में आप अगर इनरोल करना चाहते हैं, subscription परचेस करना चाहते हैं, RKG10 ये रेफरल कोड आप लगाइएगा और आपको दस प्रतिशत इसमें ऑफ मिल जाएगा। And most important, very important, Bihar SSC सचिवालय सहायक, जो अभी Bihar एसएससी सीजीएल थ्री का जो वैकेंसी आया है उसके तहत यहाँ पे ये देखिए इसकी तैयारी करवाई जाए Unacademy के ऊपर। पांच मई से कोर्सेज स्टार्ट हो जाएंगे। टॉप एडुकेटर्स आपको यहाँ पे सब कुछ पढ़ाएंगे। subscription लेने के लिए आप देखिए RKG10 ये रेफरल कोड लगाइएगा और आप आराम से इसका subscription परचेस कीजिए और प्लस एजुकेटर्स के साथ आप इंडिया के टॉप एजुकेटर्स के साथ आप एजुकेशन लीजिए।
बदमाशियाँ करते हैं। करते क्या है कि आजू बाजू वाले थोड़े साइबर कैफ़े वाले या स्टूडियो वालों से उनका लिंकअप होता है, जो उनके centre के नियर बाई सबसे होता है। तो होता यह है कि अब वो फ़ोटो का वैसे डिमांड होता नहीं है, लेकिन मान लो वो फ़ोटो आपसे मांगे, हाँ भाई फ़ोटो भी एक चाहिए। अब होता क्या है, अगर आप फ़ोटो लेके नहीं गए हो परेशान हो जाओगे, तो वो आपको नियरेस्ट स्टूडियो में भेज देंगे, जाओ यहाँ पे स्टूडियो है आप करवा लिए जल्दी से। अब उस सिचुएशन में होता ये है कि वो एढ़ा का डेढ़ा पैसा मांगेगा आपसे, है ना, मतलब लाइक एक फ़ोटो का बोलेगा पचास रुपया लेंगे, दो फ़ोटो का बोलेगा सौ रुपया लेंगे, लाइक that, ठीक है। तो एक तो ये रहता है। तो देखिए फ़ोटो बेसिकली उन्हीं का दिक्कत होता है जिनका फ़ोटो एडमिट कार्ड में ब्लर है, सीधी सी बात है। पहला बात, आपको फ़ोटो लेके जाना है। सेकंड बात समझ जाइएगा, सेकंड आपको क्या लेके जाना है। सेकंड आपको अपने साथ कैरी करना है कोई भी आपका आईडी प्रूफ जो भारत सरकार के द्वारा मान्यता प्राप्त हो, और वैसी आईडी प्रूफ जिसमें आपका फ़ोटो हो, नाम हो और डेट ऑफ बर्थ, ये तीनों जो है एडमिट कार्ड के साथ मैच होना चाहिए, तीनों मैच होना चाहिए। बेसिकली जब आप एडमिट कार्ड और अपना आईडी प्रूफ जब दिखा देते हो, जो गेट में एडमिट होते हो, तो वहाँ पे वो लोग यही दो तीन चीज़ मैच करते हैं आईडी के साथ, ठीक है। कोशिश करिएगा मोर देन वन आईडी लेके जाएं। अगर आप मान लो ड्राइविंग लाइसेंस लेके जा रहे हो, साथ में आधार भी लेके जाओ। अगर मान लो आधार लेके जा रहे हो तो वोटर आईडी भी लेके जाओ। अगर मान लो आधार लेके जा रहे हो तो पैन भी लेके जाओ। तो भारत सरकार द्वारा मान्यता प्राप्त आपको कोई भी एक आईडी लेके जानी है। और मैं इसलिए बोल रहा हूँ एक से ज़्यादा आईडी लेके जाओ। समटाइम्स ऐसा होता है कि किसी आईडी में मान लो पिक्चर क्लियर नहीं है, तो मान लो वो आपको उस आईडी को नन अवॉइड कर दे, वो बोले कि नहीं भाई ये आईडी में आपका फ़ोटो साफ नहीं दिख रहा है, कोई और आईडी दीजिए। तो फिर दूसरी आईडी आपके पास उस समय होनी चाहिए ताकि आप उनको दे सको, ठीक है। तो ऐसे केसेस हुए हैं और मेरे बहुत से ऐसे परिचित हैं जो कि धुरंधर हैं पढ़ने में, बहुत बेहतरीन उनका, मतलब क्या ही मैं बताऊं, बहुत समझदार, बहुत धुरंधर लोग हैं, लेकिन वो लोग centre से वापस घर पे आए हुए हैं इन्हीं सारी कारणों की वजह से कि भाई उनका एक आईडी ले गए वो मतलब सही क्लियर फ़ोटो नहीं था तो उनको वहाँ से हटा दिया गया, या अगर वो बैठे भी तो काफ़ी हो हंगामा के बाद उनका समय काफ़ी पाँच दस मिनट बीस मिनट निकल गया। तो ऐसा सारा दिक्कत होता है। तो ये सब चीज़ों पे ध्यान रखिएगा। तीसरी बात आपको जो है, देखिए एक पेन लेके आपको जाना है। एडमिट कार्ड में आप देखोगे वहाँ नीचे नोटिस नोटिस में लिखा रहता है कि ब्लैक और ब्लू बॉल पेन लेके जाना है। ध्यान रखिएगा बॉल पेन, जेल पेन कभी मत लीजिएगा। आपका सीधा का सीधा जो है Exam इनलीगल कर दिया जाएगा, जब एडमि आपका जो ओ एम आर जब चेक होगा उसको रिजेक्ट कर दिया जाएगा, ठीक है। ये गलती आपको नहीं करना है, आपको जेल पेन का भूले से भी इस्तेमाल नहीं करना है, बॉल पेन का इस्तेमाल करना है, और ख़ास करके वैसे बॉल पेन का इस्तेमाल करना है जो आप यूज़ कर रहे हो। जी हाँ, मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूँ, रीज़न है इसका कि देखिए जो आप यूज़ कर रहे होते हो वो पेन फ्री रहता है, फ्रीली वर्क करता है, उसमें से जो इंक का फ्लो होता है अच्छे पर्याप्त मात्रा में होता है। नया पेन में जो आपका बॉल होता है वो थोड़ा जाम टाइप का लगेगा, वो पतला पतला सा लिखाता है, ठीक है। तो इसमें दिक्कत ये होता है जब आपको गोला कलर करना होता है उस समय आपको क्या चाहिए, तो इंक फ्लो ज़्यादा होना चाहिए बॉल से, पेन से, आपके बॉल पेन से, ताकि फटाफट वो गोला भर जाए। अदरवाइज़ गोला करने में आपको ज़्यादा समय लग जाएगा। तो कोशिश कीजिएगा जो रनिंग पेन है, जिस पेन से आप वर्क कर रहे हो, जिससे लिख रहे हो, वो लेके जाओ। कोशिश करना एक से ज़्यादा पेन कैरी करने का, दो रहे तो बहुत अच्छा है, तीन रहे तो और बेहतर है, ठीक है। दो से तीन पेन कैरी करेंगे और वैसा पेन कैरी करेंगे जो रनिंग में हो। नया पेन खरीद के उसको centre में लेके जाने को थोड़ा अवॉइड करेंगे क्योंकि वो थोड़ा जाम टाइप का चलता है। तो ये तीन चीज़ें इंपॉर्टेंट है, ये तीन चीज़ें आपको करनी है। एक चौथा इंपॉर्टेंट चीज़ आपके साथ डिस्कस करना है। देखिए बहुत लोग बोलते हैं कि भैया वॉच उसमें लेके जाना है कि नहीं, मेरे को कमेंट करते बहुत सारी लड़कियां ही बोली हैं कि भैया क्या centre में वॉच लीगल है, ले जा सकते हैं या नहीं ले जा सकते। देखिए मैं बता रहा हूँ, bpsc ने साफ साफ बोला हुआ है कि डिजिटल वॉच आप लेके नहीं जा सकते हो। जो डिजिटल वॉच है, इलेक्ट्रॉनिक गैजेट्स, डिजिटल वॉच लेके नहीं जा सकते हो। एनालॉग वॉच वैलिड रहता है, लेकिन लास्ट एक दो Exam से जो देखा गया है bpsc में, एनालॉग वॉच भी आप वो लोग जो हैं इनलीगल कर दिए, बोले नहीं एनालॉग वॉच भी आप अंदर नहीं लेके जाओगे, ठीक है। तो देखिए कोशिश कीजिए आप एनालॉग ऐसा कांटे वाली देख लो, ऐसा कांटे वाली घड़ी लेके जाओगे, ठीक है। अगर आपको अंदर एंट्री कर देते हैं बहुत अच्छी बात है, अगर नहीं करते हैं कोई बात नहीं, आप अपने साथ एक बैग कैरी करेंगे जिसमें बहुत सारे centre पे ऐसा होता है कि अगर आप कैप पहन के गए हो, बोलो वो बोलेंगे कि नहीं भाई कैप अंदर अलाउ नहीं है, कैप आप बाहर छोड़ के जाइए, तो कैप आप बैग में डाल सको। वो बोल देंगे घड़ी अलाउ नहीं है तो घड़ी उतार के आप बैग में डाल सको। वो बोल देंगे आपका बेल्ट जो कमर में लगा हुआ है वो अलाउड नहीं है, वो उतार के बैग में आप डाल सके। तो आपके पास एक ऐसा व्यवस्था होना चाहिए जिसमें अपने सारी सामान को स्टोर कर सको। और ख़ास करके मोस्ट इंपॉर्टेंट 99% बच्चे मोबाइल फ़ोन लेके जाएंगे ही जाएंगे, क्योंकि centre जो है होम centre है नहीं, सभी का बाहर centre दे रखा है। मोबाइल लेके आप जाओगे ही तो जाहिर सी बात है वहाँ पे मोबाइल के लिए कुछ अलग से लोग व्यवस्था करते हैं, बहुत सारे सेंटर्स करते हैं, लेकिन बहुत सारे सेंटर्स नहीं करते, सीधा बोलते हैं बैग में डालिए और बैग एक कोने में डाल दीजिए, ऐसा बोलते हैं। तो बैग इसलिए साथ में ज़रूर ज़रूर कैरी कीजिएगा, क्योंकि आप उसमें अपने सारे सामानों को डाल सकें और थोड़ा निश्चिंत होकर परीक्षा दे सकें। अदरवाइज़ आपका ध्यान अपने सामान पर ही रहेगा, परीक्षा आपका गड़बड़ा जाएगा। ये चीज़ हो गया। पांचवा एक चीज़ मैं बोलूँगा, एक बच्ची का एक कमेंट आया था कि सर क्या ओ एम आर सीट घर पे ला सकते हैं?
तो मतलब वो पहली बार अपीयर हो रही हैं, उनको इसकी जानकारी नहीं थी, तो मैंने उनको वहाँ पे जानकारी दिया। लेकिन मैं सोच रहा हूँ कि वीडियो में भी मैं आप लोगों को बता दूँ, देखिए समझ जाइए। BPSC OMR sheet allow नहीं करता है घर पे लाने के लिए, मतलब OMR sheet that means obvious बात है कोई भी आयोग अलाउ नहीं करता। लेकिन आ, बहुत सारे ऐसे आयोग होते हैं जैसे दरोगा में कार्बन कॉपी जो है स्टूडेंट्स का एक कार्बन कॉपी होता है जो कि स्टूडेंट्स को देना चाहिए, लेकिन दरोगा वाला कार्बन कॉपी भी लेके रख लेता है। तो यूपी में बहुत सारे ऐसे Exam होते हैं जिसमें कार्बन कॉपी वो बोलते हैं ठीक है आप ले जाइए, कार्बन कॉपी स्टूडेंट कॉपी है वो ले जा सकते हैं। लेकिन bpsc में से कुछ नहीं होता है, एक आपको OMR sheet मिलता है जो कि ओरिजिनल कॉपी होती है, वहीं पे कलर करना है और वो एम वो OMR sheet आपको क्लास जो आपके वहाँ पे एग्जामिनर होंगे वहाँ पे क्लास में उनको सबमिट कर देना है at the end of the exam. तो आपको OMR नहीं मिलेगा, आप अपने साथ सिर्फ और सिर्फ क्वेश्चन पेपर लेके आ सकते हैं। और एक बच्ची का और कमेंट था कि सर क्या उसमें मार्किंग कर सकते हैं, हमको कैसा पता चलेगा कितना हमने सही किया। तो बाबू आपके पास क्वेश्चन शीट होगा, क्वेश्चन पेपर होगा, आप उस पर टिक कर लेंगे। अगर मान लो कि एज एग्जांपल कि पाटलिपुत्रा की स्थापना किसने करी, आपने उदयन मारा है, तो उस क्वेश्चन में उदयन के आगे छोटा सा टिक मार लीजिए, ताकि आप घर पे आके जब मिलाएंगी तो आपको ये पता रहेगा हाँ हमने उदयन पे टिक मारा हुआ है, उदयन हमारा करेक्ट आंसर है। तो ऐसे आप पता कर सकते हो, आपको OMR की ज़रूरत नहीं है। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आप लोगों को काफ़ी इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइए, अपने राय हमारे साथ शेयर करिए। और इस लास्ट टाइम में धुआंधार तरीके से करंट अफेयर्स करंट अफेयर्स सिर्फ वहीं करिए, और जो हॉट टॉपिक्स आपको लगता है कि अभी मुझे ध्यान देना चाहिए, लाइक कंट्री कैपिटल हो गया, इंडेक्स है, उसके बाद <clears throat> वन्य जीव अभयारण्य है, नेशनल पार्क्स हो गया आपका, फिर जो आपका जो जलडमरू मध्य जो है अलग अलग देशों के, तो ये थोड़ा इंपॉर्टेंट टॉपिक्स है, एक वन लाइनर है, ये सारा देख जाना है आपको लास्ट टाइम में, यही आपको अभी करना और स्पेशल कुछ नहीं करना है। वीडियो अच्छा लगा हो कमेंट करिएगा, नए लोग चैनल Subscribe करिएगा। Best of luck.